हेलो फ्रेंड्स वेलकम टो माई यूट्यूब चैनल एटुजट ग्यान एडवांस एक्सल में आज हम सिखेंगे फाइल को जब हम उपन करते हैं तो उपन करते वक्त पास्वर्ड कैसे अप्लाई करेंगे ताकि जो फाइल है हमारी वो उपन नाम तो देखिये हमारे पास एक हमने एक फाइल ओपन की है एबी सी नाम से एक वक्त पास्वर्ड पूचिए तो वो पास्वर्ड हम खहां से अप्लाई करते हैं ध्यान से देखना है वो वीडियो को एन्ट तक अच्छे से देखना है ताकि कोई जोभी माइंड में डाउट तो की फाइल को उपन करते हैं पास्वोड कैसे अप्लाई किया जाता है और रिमूट कैसे किया जाता है तो सबसे पहले हम क्या करें है फाइल में जाएंगे सेव एस पे क्लिक कर देते हैं हम देक्स्टख़ पे सेव कर रहा हूं फास नाम से मैंने इसे सेव कर दिया है डेक्स्ट्ऑ पे फास नाम से सेव कर दिया है पास हो अ को और यहां पर जब नीचे देखोगे तो इक ही तूहल का उब्शन दिखाए बैगा टूहल और यहां पर एक drop down बना हुआ है इस पर जाएंगे और यहां एक option मिलेगा general का option general option पर जब जाओगे तो यहां पर मिलेगा password to open file को open कर तो क्या password डालना है मैंने डाला 123 कोई भी password आप डाल सकते हैं ok कर दिया फिर से password पूछेगा 123 अगेन यहां पर डालेंगे 123 यह ok कर दिया हमने इसे finally save कर दिया और यह जो file है हमारी save हो गई है और यह है हमारी file password अब हम चेक करके देखते हैं कि password को जब हम open करेंगे तो open करते हैं password ask कर रहा है नहीं कर रहा double click किया तो दिखिए हमारा जो data है वो दिखाई नहीं दे रहा तो यह file protected है तो यहां पर हम password डालेंगे 123 ok कर देंगे again 123 re-enter किया password ok किया तो देखिए जो file है वो open हो गई है open वाला password कैसे apply किया जाता है पता लग गया होगा अब बात आती password को remove कैसे करते हैं तो remove करने के लिए हम again जाएंगे save पर click करना है बट हम का जाना है save as भी जाना है save as भी जाने के बाद desktop और अब इस file को जब हम save करेंगे यहां पर general options में तो यहां से हम password को remove कर देते हैं select करेंगे और backspace यहां पर remove कर दिया उसके बाद मैंने इसको save किया file को ok किया और यहां पर नाम में डाल देता हूं जिसे pass to कर दिया है save कर दिया है इसे desktop पे यह हमारी file save हो गई तो देखिए जब हम इसे open करेंगे pass to को तो without password open हो रही है और इसमें हम आसानी से कुछ भी change कर सकते हैं और अगर हम pass 1 को open करेंगे तो वो protected है अभी तो कि उसमें हमने password लगाया हुआ था तो password को कैसे apply किया जाता है और remove कैसे किया जाता है file opening password I hope everything will be cleared about file opening password if you like my videos, share it with your friends and do subscribe my channel and also press the bell icon to get the notification of my own latest videos जखर हम इस उक्तक्भसने आसे काा स्वा़ tenha उक्स्रीप पेर्स ताल्त राज्स पा Account एव् убий और पाला मिक जा जचक्ड़़गगा produce alsobub